कि गुथिस उलज रही है या और उलज रही है आस्रम के फैंस के लिए निकल कर आई बहुत बड़ी खबर जी हाँ दोस्तों जो जो लोग आस्रम 4 का इंतिजार कर रहे हैं उनके लिए खुशियों की खबर आ गई है दरसल हम आपको बता दे कि आस्रम 4 अब बहुत जल्द आपको आपकी स्क्रीन पर देखने को मिलने वाली है जी हाँ आस्रम 1,2,3 ने तो दर्सकों के बीच कमाल मचाया ही तो वहीं अब आस्रम 4 भी दर्सकों के बीच धमाल मचाने के लिए तयार होने वाली है जी है दोस्तों दरसल हम आपको बता दे कि आस्रम 4 का तो लोग बेसवरी से इंतिजार कर रहे हैं और सभी के मन में बस एक ही सवाल है कि आखिर कब रिलीज होगी आस्रम 4 तो हम दोस्तों आपको बता दे आस्रम 1 में जहां बवीता भावी ने कमाल दिखाया था तो वहीं आस्रम 4 में पम्मी पहलवान अपना जल्वा बिखेरेगी और बाबा को अपने वश में कर लेगी और बाबा के सभी रास खोल देगी जिससे बाबा समाज में बदनाव हो लिखा था कि आस्रम 4 कमिंग सून इन 2023 लेकिन फिर भी 2023 में आस्रम 4 को रिलीज नहीं किया गया वह भी इस वज़े से दरसल ऐसा हुआ था कि बाबी देवल ने कुछ सीन तो शूट कर लिए थे लेकिन कुछ सीन के लिए उनके पास टाइम नहीं था और आप बाबी देवल क तो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा है जिसकी वज़े से आस्रम 4 की शूटिंग रुके वी है क्योंकि बाबी देवल के सीन ही सबसे इंपोर्टन्ट है और वही सीन अभी तक शूट नहीं हुए है जहां आस्रम के कई ऐसे सीन है जो अभी तक शूट नहीं हुए है जिसकी वज़े से मेकर्स बाबी देवल से टाइम माग रहे हैं और बाबी देवल आस्रम 4 के लिए अभी बिल्कुल भी टाइम निकाल नहीं पा रहे हैं तो रही बात आस्रम 4 कब आईगी तो दोस्तों हम आपको बता दे कि बाबी देवल जैसे ही आस्रम 4 के शूट के जरूर बताए साथ ही तमाम लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग खवरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले